Hello everyone and welcome to my channel smart home science. तो आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं Dyeing टॉपिक के बारे में, और जो कि जिसको हिंदी में रंगाई कहते हैं, जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो करते हैं स्टार्ट। पहले अगर हम बात करें कि जब हम बात करें अगर हम फाइबर की, फाइबर ये आपकी तीन प्रोसेसिंग होती है कि आपको एक फाइबर मिला, फाइबर से यार्न में, और यार्न से किसमें क्या मिलेगा आपको, फैब्रिक मिलता है। जब फाइबर से आप यार्न में जाते हैं, यानी फाइबर से जब यार्न मिलता है, तो फाइबर से यार्न जो प्रोसेसिंग होती है वो किसके द्वारा होती है, स्पिनिंग के द्वारा होती है। यानी जब फाइबर को स्पिनिंग किया जाता है तो वो किसमें चेंज होता है, यार्न में। और जब यार्न को वीविंग की जाती है, यार्न वीविंग कर लो, नीटिंग कर लो, तो उससे आपको एक फैब्रिक तैयार होता है, यानी जिसको बोलते हैं कपड़ा। कपड़ा तैयार हुआ। अब जब लूम वगैरह से जब कपड़ा तैयार होके आता है तो वो इतना ग्रे गुड्स कहलाता है। क्यों, क्यों कहलाता है? वो अच्छे से फिनिशिंग नहीं होती, और उसमें जब अगर हम बात करें उसको Dyeing करने के लिए और प्रिंटिंग के लिए भी वो कपड़ा तैयार नहीं होता है। तो उसको गारमेंट जो फैब्रिक है, जब वो गारमेंट में चेंज होता है तो वो उसको एक टेक्सटाइल प्रिपरेटरी प्रोसेसिंग से होके गुजरा, गुजारा जाता है। क्यों गुजारा जाता है? क्योंकि वो कपड़ा कैसा होता है, देखने में अच्छा नहीं होता है, ग्रे गुड्स ही तो है, देखने में अच्छा नहीं है, तो उसको एक प्रिपरेटरी प्रोसेसिंग से गुजारा जाता है। और एक प्रिपरेटरी प्रोसेसिंग से गुजारने के बाद ही कपड़े को मतलब प्रिपेयर किया जाता है Dyeing और प्रिंटिंग के लिए। ठीक है, अगर आपसे पूछें कि जो टेक्सटाइल है उसकी स्मॉलेस्ट यूनिट कौन सी होती है, तो फाइबर होती है, ये आप याद रखना। तो चलते हैं अपने Dyeing टॉपिक पे। अगर हम बात करें Dyeing, Dyeing क्या है, एक रंगाई बोल सकते हैं Dyeing को। क्या है, रंगाई। अब जब रंगाई करते हैं तो रंगाई के लिए रंगों की आवश्यकता होती है। और हाँ, एक बात और, आपको टेक्सटाइल प्रिपरेटरी प्रोसेसिंग के द्वारा कपड़े को प्रिपेयर किया जाता है Dyeing, प्रिंटिंग, फिनिशिंग के लिए, क्योंकि कपड़ा को अगर हम ये नहीं करेंगे, मतलब प्रिपेयर नहीं करेंगे कपड़े की को, तो वो क्या होगा, Dyeing और प्रिंटिंग उस पर नहीं की जाती। क्योंकि जब कपड़ा लूम से उतर के आता है वो ग्रे गुड्स होता है, उसमें बहुत ज़्यादा इम्प्योरिटीज होती हैं, और उस इम्प्योरिटीज को रिमूव करने के लिए डिफरेंट प्रोसेसिंग की जाती है, है ना। और क्यों की जाती है, जिससे कि कपड़े के क्या हो सके, जो फाइबर है, फाइबर को की एबिलिटी को इम्प्रूव किया जाए कि जो Dyeing वगैरह हो वो अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले फाइबर, और उसमें यूनिफॉर्मली जो है स्प्रेड हो जाए डाई जो है, है ना। और तो इसलिए कपड़े को प्रिपेयर किया जाता है, उसमें बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग की जाती है, है ना। और इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करने के लिए भी ये सब किया जाता है, जैसे कि सिंगिंग हो गया, डिसाइजिंग हो गया, स्कोरिंग हो गया, ये सब प्रोसेसिंग होती है जिसमें कपड़े को जो है प्रोसेसिंग किया जाता है, यानी प्रिपेयर किया जाता है। ठीक है, जैसे सिंगिंग होगी सबसे ज़्यादा पहली वाली क्या है, ये एक प्रोसेसिंग है। इसमें क्या किया जाता है, जैसे आप वॉप और वेफ्ट का यूज़ करके जब आप कोई कपड़ा तैयार करते हैं तो उसमें जो छोटे छोटे टीनी फाइबर जो है साइड में रह जाते हैं, उनको आपको रिमूव करने के लिए ये वाली प्रोसेसिंग की जाती है। ठीक है, तो ऐसे और भी ज़्यादा प्रोसेसिंग जैसे डिसाइजिंग होता है तो डिसाइजिंग के बाद भी डिसाइजिंग प्रोसेसिंग होती है, तो ये सब प्रोसेसिंग होती है जिससे कपड़े को प्रिपेयर किया जाता है Dyeing और प्रिंटिंग के लिए और एक गारमेंट बन के तैयार होता है। तो अगर हम Dyeing की बात करें तो Dyeing जो है, Dyeing का यूज़ है, रंगाई कर रहे हैं तो रंगों का यूज़ करके हम Dyeing करते हैं। तो आप कलर देखते हैं एवरीवेयर आपको प्रेजेंट होते हैं कलर। आप जब कपड़े पहनते हैं तो उसमें आप डिफरेंट टाइप ऑफ कलर के कपड़े पहनते हैं। आप अपने आसपास देखते हैं तो आपको बहुत सारे कलर दिखाई देते हैं प्रचुर मात्रा में। और कलर ही एक ऐसा की एलिमेंट है कि जिसके बेस पर जो कंज्यूमर होता है, जो कपड़े खरीदता है, वो उसकी क्वालिटी को जज करता है। आप कहीं जाते हैं कपड़ा लेने, एक की तो कपड़े की क्वालिटी अच्छी नहीं है, लेकिन आपको उसका कप, रंग पसंद आ रहा है तो आप कपड़े को ले लेते हैं। तो एक कलर जो होता है वो भी एक की एलिमेंट होता है कंज्यूमर के लिए कपड़े की क्वालिटी को जज करने के लिए। और तो इसलिए जो भी कोई कपड़ा प्रोड्यूस कर रहा है, मतलब उत्पादन कर रहा है, तो उसके लिए उसको Dyeing की नॉलेज होना बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। वहीं अगर हम हिस्ट्री ऑफ Dyeing की बात करें तो जैसे अगर हम बात करें रंगाई की, तो रंगाई की कला सौंदर्य प्रदान करने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। प्राचीन टाइम से अगर हम बात करें, भारत रंगों के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्थान रखता है। भारत को, भारत के जो मनुष्य होते, मनुष्य हैं उनको भी प्राकृतिक रंगों का ज्ञान काफ़ी प्राचीन समय से था। और जैसे अगर हम बात करें इंडिगो हो गया, सेफ्रोन हो गया, टर्मेरिक हो गया, जैसे हल्दी का, हल्दी से भी आप क्या करते हैं, कलर नेचुरल है, नेचुरल, नेचर से कलर ले रहे हैं तो वो नेचुरल डाइज में आ जाता है, है ना। तो नेचर से मतलब प्राकृतिक रंगों का बहुत ज़्यादा नॉलेज थी भारत के लोगों को, और वो भारत के लोग जो थे इनका प्रयोग करते थे वस्त्रों को सुंदर बनाने के लिए। और इसके साथ साथ जो पश्चिमी देशों में बड़ी मात्रा में क्या किया जाते थे, उपलब्ध भी कराए जाते थे क्या, नेचुरल कलर। Dyeing के द्वारा कपड़ों की ब्यूटी को एनहांस किया जाता है। और ये ऐसा ही नहीं है कि जो रंगाई की कला है वो अभी से चली आ रही है, बहुत ज़्यादा पुराने टाइम की है ये। और जैसा अट्रैक्शन Dyeing के लिए पहले था वो अब भी ऐसे ही है, मतलब इजिप्शियन लोगों में, ग्रीक में, रोमन में। और अगर हम बात करें कि जो पहले के लोग थे टाइम्स के, वो इच्छा करते थे कि जो कपड़े की कलर किया जाए उसको नेचुरल डाई से ही किया जाए। फिर अगर हम आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस की बात करें, यानी पुरातात्विक साक्ष्य की बात करें, तो जब खुदाई वगैरह हुई तो इसके साक्ष्य मिले, नियोलिथिक पीरियड में मिले। और साउथर्न अनाटोलिया में आर्केक जो कि रेड डाई है, जो कि आयरन ओर से मिलती है, इसके सब एविडेंसेस मिले थे खुदाई के समय। और कुछ पहले जो अर्लीस्ट टेक्सटाइल हैं, कपड़े हैं, उनके भी टुकड़े मिले थे जो कि म्यूजियम के अंदर रखा गया है अंकारा टर्की के अंदर। और ये समझ, मतलब ये अंडरस्टूड है कि जो नेचुरल डाई है चाइनीज लोग जो है पाँच हजार ईयर्स पहले से उनका यूज कर रहे हैं। कॉटन के जो फैब्रिक है उनको भी डाई किया जा रहा है मेडर के द्वारा मोहनजोदारो की टाइम से। ये सब पाए गए हैं, मिले हैं इनके एविडेंसेस। और अगर हम बात करें कि जो मेडर है ये एक प्लांट है जिसको संस्कृत में मेजिस्टा के नाम से जाना जाता है। और जो सेफ्रोन डाइड क्लोथ्स हैं, ये भी पाया गया कि जो सेफ्रोन डाइड क्लोथ्स हैं उनका यूज किया जा रहा था हर्मिट्स जो कि साधु संत हैं उनके द्वारा भी, जो सेफ्रोन के द्वारा जो कप, जो रंग है सेफ्रॉन से जो रंग मिलता है और उसका यूज़ करके भी क्या किया जा रहा है, लोगों के द्वारा कपड़े पहने गए थे उस टाइम में साधु संत लोगों के द्वारा। और जो इंसेक्ट से जो डाई मिलती है, कीड़े से जो डाई मिलती है, जिसको टायरन पर्पल के नाम से जाना जाता है, तो इन सब का भी यूज़ किया गया। प्लांट बेस्ड डाइज का भी जो कि वुड से मिल रही थी, इंडिगो से मिल रही थी, मैडर से, ये सब जो डाइज थी जो ऑब्टेन हो रही थी, यानी इंसेक्ट से और प्लांट से, ठीक है, तो इंसेक्ट से और जो प्लांट से डाई मिल रही थी वो ही एक व्यापार का केंद्र था एशिया और यूरोप के बीच, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें कि सिंथेटिक डाई कैसे आई, सिंथेटिक डाई कैसे आई, तो सिंथेटिक डाई की अगर हम बात करें तो वो कैसे आई। सिंथेटिक डाई इसलिए आई क्योंकि जब नेचुरल डाई का आप यूज कर रहे थे तो वो नेचुरल डाई इतनी स्टेबल नहीं रह रही थी इतने टाइम तक, और इसके साथ साथ वो लिमिटेड कलर में मिल रही थी। तो इसकी लिमिटेशंस की वजह से ही, नेचुरल डाई की, की लिमिटेशंस की वजह से ही सिंथेटिक डाइज का उत्पादन हुआ, उनको खोजा गया। और 1856 में नाइनटीन सेंचुरी में विलियम हेनरी ने, विलियम हेनरी पर्किन ने इसको क्या किया था, खोजा था, ठीक है। और जब वो क्या कर रहे थे, किस टाइम इसकी खोज हुई थी, जब एनिलीन से वो कुनेन बना रहे थे, तब अचानक से सिंथेटिक डाइज का ये हुआ था डिस्कवर, मतलब ये उनका क्या हुआ, खोज की गई, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बनता है नाइनटीन सेंचुरी में 1856 में विलियम हेनरी पार्किन के द्वारा ये खोज की गई। और क्यों की गई, क्योंकि नेचुरल डाइज की लिमिटेशंस थी। क्या लिमिटेशंस थी, क्योंकि वो लिमिटेड कलर्स में मिलती थी और हाईली जो है स्टेबल नहीं थी। फिर अगर हम बात करें डाई क्या है, अगर हम डाई की बात करें अपने सिंपल वर्ड्स में, तो डाई क्या है कि कपड़ों को जब आप आकर्षक बनाने के लिए जो परिसज्जा करते हैं, एक परमानेंट रूप से, एक कह सकते हैं कि स्थायी या अस्थायी रूप से जब एक कपड़े को आकर्षक बनाने के लिए जो परिसज्जा करते हैं तो उसको क्या किया जाता है, वस्त्रों को रंगा जाता है। और रंगने के लिए जिस पदार्थ की आवश्यकता होती है उसे क्या कहते हैं, Dyeing कहते हैं। यानी कपड़ों को जब आप आकर्षक बनाना चाह रहे हैं तो आप क्या करते हैं, कपड़ों को रंगा जाता है। और जब जो रंगने के लिए जो पदार्थ की यूज की आवश्यकता होती है उसे ही डाई कहते हैं। और जिस प्रोसेस के द्वारा कपड़ों की रंगाई की जाती है, मतलब कपड़ों को रंगा जाता है, उसी प्रोसेसिंग को क्या कहा जाता है, Dyeing कहा जाता है। ये सिंपल वर्ड्स में आप याद रख लीजिए, ठीक है। तो Dyeing क्या है, एक टेक्निक है, एक प्रोसेस भी बोल सकते हैं कपड़ों को रंगने की, ठीक है। तो डाई मतलब एक अभी हम बात करेंगे कि नेचुरल डाइज को भी पता चलेगा कि नेचर से जो कलर आपको मिले और एक था सिंथेटिक जो कि आपको क्या किए गए, खोजे गए। जो परमानेंस है डाइज की वो डिपेंड करती है कि कपड़े की केमिकल स्ट्रक्चर क्या है, फाइबर जिसके आप ऊपर यूज कर रहे हैं, कौन सी डाई आप उसके ऊपर यूज कर रहे हैं, इनके ऊपर डिपेंड करती है। दो प्रकार की डाई होती है, एक तो नेचुरल और एक सिंथेटिक। तो कितने प्रकार की डाई होती है, दो प्रकार की डाई होती है, सिंथेटिक और natural. There are two types of dye, natural and synthetic dye. The natural dyes are extract, हाँ, नेचुरल डाइज नेचर से मिलती होंगी, प्लांट से, एनिमल से, मिनरल से, और सिंथेटिक डाइज जो है लेबोरेटरी में बनाई जाती हैं। देखो सिंथेटिक डाइज कहाँ बनाई गई, लैब्स में, और जो नेचुरल डाई है वो कहाँ से मिल रही है, नेचुरल सबस्टांसेस जैसे प्लांट से, एनिमल से और मिनरल से। इन सब के बारे में आगे हम डिटेल स्टडी करेंगे।
डाई के बारे में पता चल गया। पिगमेंट की बात कर रहे हैं तो डाई जो होती है वो वाटर में सोल्यूबल होती है, लेकिन वहीं अगर हम पिगमेंट की बात करें जिसको वर्णक कहा जाता है, ये वाटर में इनसोल्यूबल होते हैं और इनको वाटर मतलब कपड़ों में, क्योंकि वाटर इनसोल्यूबल है, जब वाटर में सोल्यूबल नहीं है पिगमेंट्स तो क्या ये कपड़ों पर ऐसे आसानी से यूज होंगे? नहीं, इनको बाइंडर की यूज होती है। बाइंडर क्या होता है? जो कलर को फैब्रिक के ऊपर बाँध के रखे, उनका यूज करके पिगमेंट्स का क्या की जाती है, इनके द्वारा जो है कपड़ों को कलर किया जाता है। तो डाई और पिगमेंट में एक बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बस यही है कि डाई जो होती है वाटर में सोल्यूबल होती है, पिगमेंट वाटर में इनसोल्यूबल होते हैं। और तो जब वाटर सोल्यूबल है डाई तो ये रेशो के अंदर तक पहुँच जाती हैं, लेकिन वहीं अगर हम बात करें पिगमेंट्स की, वर्णक की, ये क्या है, वाटर में इनसोल्यूबल है तो ये रेश, हर एक रेशे तक नहीं पहुँच पाते हैं। और अगर हम डाइज की बात करें तो डाइज जैसे कि वाटर सोल्यूबल है तो पानी में निकल जाती है, यानी ये परमानेंट नहीं है, लेकिन अगर हम पिगमेंट की बात करें तो आसानी से ये रिमूव नहीं होते हैं। ठीक है, pigments are water insoluble colouring material जो कि मिनरल ओरिजिन से लिए जाते हैं, मतलब जो खनिज हैं, तत्व हैं, उनसे ये लिए जाते हैं। और मेटल को कलर करने के लिए, लकड़ी को, स्टोन को, कोई भी मतलब जो भी कपड़े का है, टेक्सटाइल मटेरियल्स को कलर करने के लिए इनका यूज किया जाता है। ये इंसोल्यूबल होते हैं, कलर्ड पार्टिकल्स है जिनको कपड़े के सरफेस पर रखा जाता है एक बाइंडिंग एजेंट के द्वारा, यानी एक बाइंडर की आवश्यकता होती है इनसे कपड़े को Dyeing करने के लिए, मतलब कपड़े को कलर करने के लिए। जो कपड़े, जो पिगमेंट की और डाई की जो एप्लीकेशन है वो डिफरेंट है। कैसे डिफरेंट है? एक बात और ध्यान से रखना कि जो डाई और पिगमेंट में एक तो ये था कि डाई वाटर कैसी होती है, सोल्यूबल, लेकिन पिगमेंट वाटर इनसोल्यूबल होता है। लेकिन अगर हम बात करें कि जो इनके कपड़े की ऊपर प्रक्रिया करने की भी प्रोसेसिंग अप्लाई करने का तरीका भी अलग है। क्यों अलग है? क्योंकि जो डाई है उसको तो आप सॉल्यूशन के फॉर्म में यूज करते हैं, वहीं अगर हम पिगमेंट की बात करें तो जब आप उसको किसी भी फैब्रिक के ऊपर यूज करते हैं तो पेस्ट के रूप में करते हैं। याद रखना, अगर क्वेश्चन आने लगे कि डिफरेंस में, तो डाई को अप्लाइड किया जाता है सॉल्यूशन के फॉर्म में, लेकिन पिगमेंट को यूज किया जाता है एक पेस्ट के फॉर्म में। ठीक है, समझ आया? और पिगमेंट से जब आप किसी भी कपड़े को कलर करते हैं तो उसके लिए एक बाइंडर की आवश्यकता होती है, क्योंकि वो वाटर इंसोल्यूबल होती है क्या, पिगमेंट। वहीं अगर हम बात करें Dyeing, तो Dyeing मतलब रंगाई, जिससे, जिस भी मेथड से आप कपड़ों को रंगते हैं, जिस प्रक्रिया का यूज करके कपड़ों की रंग, कपड़ों को रंगा जाता है, उसी को क्या कहा जाता है, Dyeing कहा जाता है। ठीक है, dyeing is a method of colouring textile material by immersing. एक सॉल्यूशन लिया जाता है, उसमें कपड़े को इमर्स किया, डिप किया और उससे जो है कलर हो गया। और जिस सॉल्यूशन में आप, जो डाई का सॉल्यूशन होता है उसको डाई लिक्वर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, Dyeing जो है अलग अलग स्टेज पे की जाती है, फाइबर स्टेज पे भी, यार्न स्टेज पे भी और फैब्रिक स्टेज पे भी और गारमेंट स्टेज पे भी, चारों स्टेजेस पे की जाती है। और जो टेम्परेचर है और टाइम है वो Dyeing के दौरान कंट्रोल किया जाता है। ठीक है, तो ये सब हो गया। अब हम बात करते हैं डाई एफिनिटी ये क्या है? एक टर्मिनोलॉजी है कि जब आप Dyeing चैप्टर पढ़ रहे हैं तो आपको ये सब के बारे में पता होना चाहिए। डाई क्या है कि जब आप कपड़ों, जिस जब कपड़ों को सुंदर बनाने के लिए कपड़ों को क्या किया जाता है, रंगा जाता है, और जिस पदार्थ का यूज करके कपड़ों को रंगते हैं उसे डाई कहते हैं, और जिस प्रोसेसिंग के द्वारा रंगते हैं उसे Dyeing कहते हैं। डाई पिगमेंट के बारे में पता चला, पिगमेंट क्या है, ये भी एक कपड़ों को कलर, मतलब इससे क्या किया जाता है, पिगमेंट का यूज करके आप वुड का को कलर कर सकते हैं, मेटल को कलर कर सकते हैं, स्टोन को कलर कर सकते हैं, टेक्सटाइल किसी भी मटेरियल्स को कलर कर सकते हैं, लेकिन इससे कलर करने के लिए बाइंडर की जरूरत पड़ती है क्योंकि ये वाटर इंसोल्युबल होते हैं। डाई एफिनिटी का मतलब क्या है कि जो डाई, जब आप जिस डाई का यूज कर रहे हैं और जिस फाइबर के ऊपर कर रहे हैं, उनका अट्रैक्शन जो है वही क्या कहलाती है, डाई एफिनिटी कहलाती है। In simple terms, dye affinity is the dye absorbing capacity of textile fibers, yarn and fabrics. अभी हमने बात की पीछे कि डाई जो है, अब ऐसा नहीं है कि Dyeing का जो डाई है वो आप क्या करते हैं कि एक ही स्टेज में कर रहे हैं, आप यार्न की स्टेज में भी कर सकते हैं उसको, फाइबर फैब्रिक किसी भी स्टेज में आप डाई कर सकते हैं, लेकिन क्या याद रखना है कि क्या उनका एब्जॉर्ब कैसे कर रही है, ठीक है, क्योंकि अभी हमने बात की डाई एफिनिटी क्या होती है कि फाइबर और डाई के बीच का अट्रैक्शन है उसी को क्या कहलाते हैं, डाई एफिनिटी। और अगर हम बात करें कि वो डाई क्या एब्जॉर्ब हो रही है नहीं, यानी कैपेसिटी जो है, आप अगर फाइबर के ऊपर यूज कर रहे हैं तो फाइबर की कैपेसिटी कैसी है डाई को एब्जॉर्ब करने की, वहीं अगर हम यार्न के ऊपर कर रहे हैं तो यार्न की एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी कैसी है डाई को, और फैब्रिक के ऊपर कर रहे हैं तो फैब्रिक की डाई एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी कैसी है, वही क्या कहलाती है, Dyeing एफिनिटी कहलाती है, ठीक है। बाइंडर क्या होता है, बाइंडर भी एक, एक गम की तरह होता है जो कि कलरलेस होता है और वो पिगमेंट को अटैच करके रखता है। अभी हमने कहा था ना कि पिगमेंट से जब हम कलर करते हैं कपड़े को तो उसके लिए बाइंडर की जरूरत होती है। तो बाइंडर क्या होता है, वैसे कलरलेस होता है, गम की तरह होता है, जो कि क्या करता है, रंग को कपड़े के साथ जोड़े रखता है। मॉर्डेंट क्या है, एक केमिकल है जो कि Dyeing को बाइंड करने में हेल्प करता है फाइबर और, ठीक है, फाइबर के साथ, ठीक है। डाई को बाइंड करने में जो हेल्प करता है एक मॉर्डेंट होता है जो केमिकल की तरह होता है। तो मॉर्डेंट क्या होता है, मॉर्डेंट एक केमिकल होता है जो कि डाई को बाइंड करने में हेल्प करता है। फास्टनेस क्या है, ये क्या है, डाई की टर्मिनोलॉजी है। फास्टनेस क्या है, तो these are the properties of the dyes which indicate the tolerance of the dyes on the fibres. हाँ, फास्टनेस का मतलब क्या है कि जब आपने डाई फाइबर पे कर दी है तो उसकी टॉलरेंस, सहने की क्षमता कैसी है कि फॉरेन एजेंसीज के टूवर्ड्स कैसे, लाइट के प्रति कैसी है, धुल रहे हैं तो कैसी है, हीट से वो उसका रंग उतर रहा है नहीं उतर रहा है, रबिंग आप उसको रगड़ रहे हैं तब कैसी है, और जब पसीने वगैरह है तब कपड़ा पहनते हैं आपने डाई कर रखा है पसीने के, तो उसकी फास्टनेस का मतलब है कि Dyeing की मतलब सहने की क्षमता कैसी है कपड़े की Dyeing को इन सब कंडीशंस में, हीट के दौरान, रबिंग, पसीने के दौरान, गर्मी के दौरान, धुल रहे हैं उसके दौरान, तो ये सब क्या कहलाती हैं? फास्टनेस कहलाती हैं। अब हम बात करते हैं कि डाइज की क्लासिफिकेशन। तो कॉमन क्लासिफिकेशन जो है डाई की वो सोर्सेज के बेस पे होती है जिससे आप उसको ले रहे हैं। यानी अगर आप नेचर से ले रहे हैं तो वो नेचुरल डाइज, अगर आप उसको लैब्स वगैरह में बना रहे हैं तो वो सिंथेटिक डाइज कहलाएँगी। तो नेचुरल डाइज को क्लासीफाइड किया गया है प्लांट्स, एनिमल्स, मिनरल्स और माइक्रोब्स और फंगस से भी आपको डाई मिलती हैं। तो नेचुरल डाइज क्लासीफाइड हुई हैं प्लांट्स में, यानी पौधों से जो मिलती हैं, एनिमल्स से जो मिलती हैं, खनिज तत्व से, और माइक्रोब्स और फंगस से जो मिलती हैं। अब अगर हम बात करें नेचुरल डाई से, तो नेचुरल डाइज प्लांट्स, एनिमल्स और मिनरल से मिलती हैं। जो लग्जरी डाई होती है, जो पहले से ही एंशियंट वर्ल्ड में है, वो कौन सी है? टायरन पर्पल, जो कि एक इंसेक्ट से मिलती है और उसको रॉयल पर्पल के नाम से भी जाना जाता है। इंडिगो जो है हाईली प्राइस डाइड है अपने कलर के लिए, और क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं होती, बहुत ज़्यादा फास्टनेस इसकी प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा अच्छी होगी, ये कहीं भी अगर आप कहें धूप से इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो इसकी प्राइस इसलिए इंडिगो डाई के बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। ठीक है। प्लांट ओरिजिन की बात करें तो जो majority of plant natural dyes are from, जो मेजोरिटी होती है जो प्लांट से आप डाई को ले रहे हैं, रंग जो प्राप्त कर रहे हैं वो वेजिटेबल से होती है। डिफरेंट पार्ट्स ऑफ प्लांट्स का यूज किया जाता है डाई बनाने के लिए, जैसे पत्तियों का यूज किया गया है, फ्रूट की स्किन का यूज किया जाता है, लकड़ियों का, जड़ों का, है ना, बार्क्स वगैरह का यूज किया जाता है किसके लिए, रंग प्राप्त करने के लिए। अब देखो बार्क्स, ठीक है, बार्क का यूज किया गया, छाल का, फ्लावर्स का भी यूज किया गया है, जैसे डेलिया है, मैरीगोल्ड है, इन सब का यूज किया जा रहा है। फ्रूट्स का भी यूज किया जाता है, जैसे कि पॉमग्रेनेट है, है ना, लीफ का भी यूज किया जा रहा है। रूट से भी, जैसे कि अगर हल्दी की बात करें तो हल्दी से भी पीला कलर आप ऑब्टेन करते हैं। स्किन से, जैसे कि ऑनियन हो गया, ऑनियन की स्किन से, स्टिग्मा जैसे कि सेफ्रोन, सेफ्रोन के स्टिग्मा से कलर ऑब्टेन किया जाता है। ये सब नेचुरल डाई के अंदर आते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि आप डिफरेंट प्लांट्स के पार्ट से क्या करते हैं, कलर ऑब्टेन कर सकते हैं। मतलब बार्क से भी होता है, फ्लावर से भी होता है, डिफरेंट फ्लावर्स के नाम दे रहे, दे रहे हैं, तो आप इनको एक बार स्टडी कर लेना। वहीं अगर हम एनिमल ओरिजिन की बात करें तो एनिमल ओरिजिन भी एक मेन सोर्स है नेचुरल डाई का। जैसे अगर हम बात करें इंसेक्ट्स, जो कीड़े होते हैं, and most of these provided red colour, और ये मोस्टली क्या करते हैं, आपको लाल रंग प्रोवाइड करते हैं। The most highly prize ancient dye stuff and one concerning with much interest, क्या है, टायरन पर्पल। मैंने बताया था टायरन पर्पल एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एनिमल डाई है, Tyrian purple. This was obtained from the juices of certain species of snails found in the water of Mediterranean Sea. तो इनके जूसेस से जो है ये टायरन पर्पल नाम की जो डाई है वो क्या की जाती है, ऑब्टेन की जाती है। टायरन पर्पल जो है वो कहाँ से, एक इंसेक्ट से मिलती है आपको, कहाँ पे, एनिमल से। ठीक है, तो एनिमल से कौन कौन सी डाई, एनिमल से आपको कौन सी डाई मिली, टायरन पर्पल। और ये क्या है, भूमध्य सागर में एक विशेष प्रकार की मछली है, उससे ये जामुनी रंग प्राप्त होता है, बहुत ज़्यादा महँगा होता है। और क्योंकि, लेकिन अब ऐसा नहीं होता, ऑब्टेन नहीं किया जाता क्योंकि बहुत ज़्यादा कीड़े मर जाते थे और कीड़ों को मार के बहुत थोड़ा सा कलर जो है ऑब्टेन होता था। ठीक है, वहीं अगर हम आगे बात करें, देखो जो डाई टायरन पर्पल है वो सी स्नेल से ऑब्टेन की जाती है या फिर आप शेल फिशेस जो होती हैं उनसे ऑब्टेन की जाती थी और जो कि कैसा कलर देती थी, वायलेंट कलर देती थी। The carmine dye is from cochineal insect which gives crimson red. जो क्रिम्सन रेड कलर मिलता था वो किससे मिलता था? कोचिनियल इंसेक्ट से मिलता था। The Kermes dye is from Kermes ilicis which gives red. ठीक है, ये जो कर्मस इलिसियस जो भी ये कीड़ा है, इंसेक्ट की प्रजाति है, उससे रेड कलर मिलता था। और जो लेस डाई है वो कहाँ से मिलती थी? केरिया लेका, जो कि स्केरलेट कलर देता था। ये अलग अलग प्रजाति हैं इंसेक्ट्स की जो कि एनिमल के अंदर आती है, इनसे जो है डाई जो है ऑब्टेन की जाती थी। वहीं अगर हम मिनरल ओरिजिन की बात करें तो बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जिससे आप अलग अलग प्रकार के जो हैं डाई को ऑब्टेन कर सकते हैं, जैसे कि रॉक्स और सॉइल्स का यूज भी होता था। मिनरल डाइज जैसे ऑक्री है, मेलाचाइट है, मैग्नीज, सिनेबार, इन सब क्या था, अल्ट्रामेराइन ब्लू, ये सब डिफरेंट मिनरल से जो है ऑब्टेन की जाती थी। ये सब डाइज के नेम है मिनरल डाइज के, जो कि डिफरेंट मिनरल से ऑब्टेन की जाती थी। जैसे अगर हम बात करें जो लेड क्रोमेट है उससे येलो कलर ऑब्टेन होता था, आयरन सल्फेट या फिर फेरस सल्फेट बोल सकते हैं, इनसे खाकी कलर मिलता था। ये सब मिनरल्स के अंदर आते हैं। पर्शियन ब्लू कलर जो था वो ऑब्टेन होता था पोटेशियम फेरोसाइनेट और आयरन सल्फेट के यूज से पर्शियन ब्लू कलर मिलता था। डिफरेंट मिनरल्स का यूज करके भी क्या होते थे, डिफरेंट कलर्स मिलते थे। जैसे ये टेबल दी हुई है और ये जो ये नाम है अलग अलग कैसा कलर आपको मिला और किस मिनरल का है और कैसे कैसे कलर आपको ऑब्टेन हुए, ये सब इसकी डाटा है, आप एक बार इसको स्टडी कर लेना। वहीं अगर हम बात करें माइक्रोबियल और फंगल ओरिजिन की, तो सबसे पहला है lichens. Lichens are plant like that grow, जो कि बार्क, लीव्स, चट्टानों पे, रूफ्स पे, वॉल्स पे ग्रो करती हैं। They produce dye for textile, और ये टेक्सटाइल के लिए डाई प्रोड्यूस करती हैं जो लीचेंस होती हैं। और मैनी कलर्स जो हैं लीचेंस के यूज किए जाते हैं डाई बनाने के लिए। They are a mutualistic symbiosis. The plant body consist of two quite different organism, है ना। मतलब लीचेंस के द्वारा आप बोल सकते हैं कि लीचेंस के द्वारा जो है कलर जो है डाइज जो है ऑब्टेन की जाती हैं। लीचेंस जो डाई हैं वो कैसी हैं, सबस्टेनिंग, मतलब इसमें किसी भी मॉर्डेंट की जरूरत नहीं होती, आप इसको डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। वहीं अगर हम मशरूम्स की बात करें तो मशरूम्स भी कलर डाई के लिए यूज की जाती थी, मतलब कलर डाई को क्रिएट करने के लिए यूज की जाती थी। और ये सिंपल थी, इनको मशरूम डाई जो थी सिंपल थी एक्सट्रैक्ट करना और बहुत ज़्यादा फास्ट कलर्स में मिलती थी और ब्राइट कलर्स में जो है इनसे डाई जो है ऑब्टेन की जाती थी। तो सबसे पहला हमने सोर्स पढ़ा नेचुरल डाइज में क्या क्या पढ़ा, प्लांट से पढ़ा, एनिमल से पढ़ा। एनिमल्स में हमने बात की कि टायरन पर्पल जो कि भूमध्य सागर में जो रहने वाली मछलियां थी उनसे प्राप्त होती थी, और बहुत सारे कलर्स की हमने बात की और मिनरल से बात की कौन कौन सी डाइज आपको मिली। इसके साथ साथ हमने किसकी बात करी कि जो माइक्रोबियल और फंगल से कैसे कैसे ओरिजिन हुआ डाई का, इन सब के बारे में हमने कवर किया। और हम अब हम बात करते हैं सिंथेटिक डाइज की। तो अगर हम बात करें सिंथेटिक डाइज की, तो सिंथेटिक डाइज जो है नाइनटीन सेंचुरी में 1856 में इनका इवोल्यूशन हुआ था विलियम हेनरी के द्वारा। तो कौन कौन सी हैं synthetic dyes? Direct, vat, sulphur, azoic, reactive, acid, disperse, basic, mordant, ये सब क्या है? सिंथेटिक डाइज हैं। अगर हम बात करें एसिड डाइज की, नॉर्मली पहले हम क्लासिफिकेशन कर लेते हैं सिंथेटिक डाइज का एसिड, बेसिक और न्यूट्रल डाइज में। ठीक है, नॉर्मली पहले हम इनको समझ लेते हैं कि सबसे पहले हम सिंथेटिक डाइज का जो क्लासिफिकेशन कर रहे हैं वो किसके बेस पे करें, यानी सिंथेटिक डाइज। सिंथेटिक डाइज का हमने क्लासिफिकेशन किया एसिड डाइज के आधार पे, बेसिक डाइज के आधार पे और थर्ड है न्यूट्रल डाइज। तो सिंथेटिक डाइज का हमने क्लासिफिकेशन किया एसिड डाइज, बेसिक डाइज और न्यूट्रल डाइज के बेस पे। जो एसिड डाइज होती हैं वो वूल के लिए अच्छी मानी जाती हैं, प्रोटीन के लिए, बेसिक वाली भी सिल्क के लिए अच्छी, और जो न्यूट्रल डाइज होती हैं ये किसके लिए अच्छी मानी जाती हैं? सेल्यूलोजिक फाइबर के लिए ये अच्छी मानी जाती हैं। कौन सी? न्यूट्रल डाइज। ठीक है, यानी सेल्यूलोजिक फाइबर कॉटन हो गया, लिनन हो गया, रेयन हो गया, इन सब के लिए अच्छी मानी जाती है। न्यूट्रल डाइज कौन कौन सी होती हैं? डायरेक्ट, डेवलप्ड, रिएक्टिव, वेट। ये न्यूट्रल डाइज जो है सेल्यूलोजिक के ऊपर यूज की जाती हैं और कॉटन, लिनन, रेयन के ऊपर direct, developed, reactive, vat dyes का भी यूज किया जाता है। तो सबसे पहले क्लासिफिकेशन किया सिंथेटिक डाइज का एसिड डाइज में, बेसिक डाइज में और न्यूट्रल डाइज में। न्यूट्रल डाइज सेल्यूलोजिक फाइबर के ऊपर यूज की जाती हैं, जो बेसिक डाई है वो सिल्क के ऊपर बेस्ट होती हैं। सेल्यूलोज के ऊपर भी आप इसको कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट जो होती हैं सिल्क के ऊपर होती हैं बेसिक डाइज। वहीं अगर हम एसिड डाइज की बात करें तो वूल के लिए अच्छी मानी जाती हैं। वहीं अगर हम आगे क्लासिफिकेशन बात करें अकॉर्डिंग टू द सोल्यूबिलिटी, मतलब अकॉर्डिंग टू सोल्यूबिलिटी यानी पानी में यानी वाटर में घुलन, मतलब वाटर सोल्यूबल के आधार पर कि कौन सी डाई वाटर में सोल्यूबल है घुल जाती है और कौन सी डाई वाटर में घुलती नहीं है। ठीक है, तो according to solubility water soluble और वाटर इनसोल्यूबल। तो अगर हम बात करें वाटर सोल्यूबल की सबसे पहले, तो वाटर सोल्यूबल डाई की बात करें और इधर आ जाएंगी वाटर इनसोल्यूबल। तो पहले अगर हम बात करें वाटर सोल्यूबल की, तो जो कि पानी में घुल जाती हैं तो वो कौन कौन सी होती हैं? एसिड, बेसिक, कौन कौन सी डाई होती हैं? Acid dye, basic dye, reactive dye और इसके साथ साथ एक डाई है कौन सी? डायरेक्ट, डायरेक्ट डाई। ठीक है, तो डायरेक्ट, एसिड, बेसिक और रिएक्टिव डाइज ऐसी डाइज हैं जो कि वाटर सोल्यूबल होती हैं। वहीं अगर हम बात करें वाटर इनसोल्यूबल डाई की, तो वैट डाई जो कि वाटर इनसोल्यूबल होती है, सल्फर डाई जो कि वाटर इनसोल्यूबल होती है, इसके साथ साथ डिस्पर्स डाई जो कि वाटर इनसोल्यूबल होती है और एजोइक डाई जो कि वाटर इनसोल्यूबल होती है। ठीक है, ये कैसी हैं? वाटर इनसोल्यूबल हैं। और वाटर सोल्यूबल कौन कौन सी हुई? Direct dyes, acid dyes, basic dyes और रिएक्टिव डाइज। ये कैसी हैं? वाटर में सोल्यूबल हैं। लेकिन अगर हम बात करें वाटर इनसोल्यूबल तो vat dyes, sulphur dyes, disperse dye और एजोइक डाई कैसी होती हैं? वाटर में इनसोल्यूबल होती हैं। इतना क्लियर हुआ? अब हम बात करते हैं कि जब वाटर में सोल्यूबल हैं, वाटर में चार्जेस भी प्रेजेंट होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव आयंस भी प्रेजेंट होते हैं, तो जल में जब घुलनशील हैं तो उसमें आयंस भी प्रेजेंट होते हैं। अब हम बात करते हैं आयंस के बेस पे, तो कौन सी डाई एनायनिक होती हैं, यानी कौन सी डाइज के पास पॉजिटिव चार्ज होते हैं, कौन सी डाइज के पास नेगेटिव चार्ज होते हैं, हम इन सब की भी बात करते हैं। तो इसमें कौन कौन सी आ जाएंगी, इनकी कैटेगरी हो जाएगी एक तो एनायनिक और एक हो जाएगी कैटायनिक। कैटायनिक मतलब पॉजिटिव चार्ज और एनायनिक मतलब नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो एनायनिक डाई में कौन कौन सी आ जाएंगी? एसिड डाइज, डायरेक्ट डाइज और इसके साथ साथ रिएक्टिव डाई। तो एसिड डाई, डायरेक्ट डाइज और रिएक्टिव डाइज तीनों किस में आ जाएंगी? एनायनिक में। और कैटायनिक में केवल आएगी बेसिक डाई, यानी जो बेसिक डाई है उसके पास ही केवल पॉजिटिव चार्ज होता है, यानी कैटायनिक होती हैं, और जो एनायनिक डाइज होती हैं वो होती हैं एसिड, डायरेक्ट और रिएक्टिव। यानी जो वाटर में सोल्यूबल है उन्हीं के पास, मतलब क्योंकि वाटर के पास चार्जेस होते हैं, वाटर के पास आयंस होते हैं, तो जो वाटर में सोल्यूबल है उन्हीं के पास तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस होंगे। जिनके पास वाटर में सोल्यूबल नहीं है तो उनके पास कहाँ से चार्जेस आ जाएंगे। तो जो वाटर में सोल्यूबल है उनको ही हमने क्लासीफाई किया है एनायनिक और कैटायनिक में। तो जो बेसिक डाइज हैं उनके पास पॉजिटिव चार्ज होते हैं, यानी कैटायनिक की तरफ अट्रैक्ट होती हैं वो, और जो एनायनिक है वो एसिड डाइज हैं, डायरेक्ट डाइज हैं और रिएक्टिव डाइज हैं, ठीक है। अब हम इतना क्लियर हुआ तो हमने क्या क्या पढ़ा, कौन सी एसिड, बेसिक, न्यूट्रल डाइज के बेस पे क्लासिफिकेशन, फिर वाटर सोल्यूबल, वाटर इनसोल्यूबल के बेस पे, और फिर कौन सी डाइज एनायनिक है और कौन सी डाइज कैटायनिक है, हमने इन सब के बारे में क्या किया, कवर करा। अब हम चलते हैं, सबसे पहले बात करते हैं डायरेक्ट डाइज की। तो डायरेक्ट डाइज कौन सी होती हैं? डायरेक्ट तो अगर हम बात करें सिंथेटिक डाइज की तो सबसे पहली है डायरेक्ट डाइज। तो डायरेक्ट डाइज की जो एप्लीकेशन है, यानी इनको जो रंगाई करने की, जो इनके द्वारा जो रंगाई की जाती है वो बहुत ज़्यादा सिंपल होती है करने के लिए और फुल कलर रेंज में अवेलेबल होती हैं। मॉडरेट मतलब इसमें जो रंगाई करने के लिए किसी भी मॉर्डेंट की आवश्यकता नहीं होती है और ये सेलुलोजिक फाइबर के लिए अच्छी होती हैं, यानी सेलुलोजिक फाइबर के द्वारा वो ईजिली जो है एब्जॉर्ब कर ली जाती हैं। वाटर में कैसी होती हैं, सॉल्युबल होती हैं। कौन सी? डायरेक्ट डाइज। वहीं अगर हम बात करें वेट डाइज की, तो वेट डाइज कैसी होती हैं? वाटर में इनसॉल्यूबल होती हैं। जब वाटर में इनसॉल्यूबल होती हैं तो इनके पास कोई भी चार्जेस भी अवेलेबल नहीं होते हैं, ठीक है। तो वेट डाइज की अगर हम बात करें तो इसमें एक बॉन्ड होता है। बॉन्ड क्या होता है? बॉन्ड का मतलब है कि जो फैब्रिक के मॉलिक्यूल के साथ जु, मतलब जु, जो जुड़ने की बात होती है, यानी जो डाई यूज की जा रही है फैब्रिक में, उस फैब्रिक और डाई का जो जोड़, उसको कहते हैं बॉन्ड। ठीक है, यानी जो फैब्रिक के मॉलिक्यूल हैं उसमें डाई मतलब कैसे अच्छे से मतलब एब्जॉर्ब हो पा रही है, नहीं हो पा रही, तो वो बॉन्ड कहलाती है। ठीक है, तो वेट डाइज के पास ल्यूको बॉन्ड प्रेजेंट होता है। कौन सा बॉन्ड प्रेजेंट होता है वेट डाइज के पास? ल्यूको बॉन्ड प्रेजेंट होता है। अगर हम बात करें वेट डाइज के पास ल्यूको बॉन्ड बनाते हैं वेट डाइज, और ये कैसी होती हैं? इनसोल्यूबल होती हैं, यानी ये वाटर में घुलती नहीं है, इनसोल्यूबल डाई है। और सबसे पहले क्या किया जाता है, अगर आप किसी भी कपड़े पर वेट डाइज करना चाहते हैं तो वेट डाइज वाटर इनसोल्यूबल होती हैं, तो जब आप कपड़ों में इनको यूज करेंगे तो वाटर सोल्यूबल बनानी पड़ेंगी। तो सबसे पहले क्या किया जाता है कि जो वेट डाइज है उसको वाटर में सोल्यूबल बनाया जाता है, और जब वेट डाइज को सोल्यूबल ल्यूको फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है तो उसको वेटिंग बोलते हैं, V A double T I N G. क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? वेटिंग बोलते हैं, V A double T I N G. Wetting, wetting क्या होती है कि जब, क्योंकि वेट डाइज कैसी होती हैं, वाटर में इनसोल्यूबल होती हैं, तो कपड़ों पर यूज करने के लिए वाटर सोल्यूबल बनाया जाता है पहले, और इसी प्रोसेसिंग को कि उन्हें वाटर से इनसोल्यूबल से जब वाटर सोल्यूबल बनाया जाता है तो उस प्रोसेसिंग को वेटिंग कहा जाता है। और ये जो वेट डाइज होती हैं ये ल्यूको बॉन्ड बनाती हैं। ठीक है, और फिर अब जब पता है कि हमने वाटर सोल्यूबल बना ली, अब जब वाटर सोल्यूबल बना ली तो वो कपड़े में से निकल जाएँगी क्योंकि वाटर में सोल्यूबल है, तो उनको यूज करने के बाद फिर दोबारा से इनको वाटर इनसोल्यूबल बनाया जाता है, तो उस प्रोसेस को कहते हैं ऑक्सीडेशन प्रोसेस। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई कि वेट डाइज जो होती है इनसोल्यूबल होती है, लेकिन ये कपड़ों पे यूज करने के लिए पहले सोल्यूबल बनाया जाता है, वाटर सोल्यूबल करने के बाद कपड़ों पे यूज करने के बाद इन्हें वाटर इनसोल्यूबल बनाया ताकि ये कपड़ों के अंदर लॉक हो जाए। ठीक है, तो जो वेट डाइज होती हैं इनको वाटर सोल्यूबल बनाने के लिए किससे रिएक्शन की जाती है? सोडियम हाइड्रोसल्फाइड से और कास्टिक सोडा से। ठीक है, तो क्या किया जाता है, अगर हम बात करें जो वेट डाइज होती हैं तो वेट डाइज को, वेट डाइज को सोल्यूबल बनाने के लिए क्या किससे रिएक्शन की जाती है? सोडियम, सोडियम हाइड्रोसल्फाइड से, सोडियम हाइड्रोसल्फाइड प्लस किससे रिएक्शन की जाती है? कास्टिक सोडा से। तो जब इनकी रिएक्शन की जाती है कास्टिक सोडा के साथ और सोडियम हाइड्रोसल्फाइड के साथ, तो जो वेट डाइज हैं वो कैसी बन जाती हैं? वाटर में सोल्यूबल हो जाती हैं। लेकिन जब वो वाटर सोल्यूबल हो गई, अब कपड़ों पे यूज हो गई, लेकिन वो कपड़ों में लॉक करने के लिए उन्हें फिर से क्या किया जाता है? वाटर में इनसोल्यूबल बनाया जाता है, उसको कहते हैं ऑक्सीडेशन। और वो कैसे बनाई जाती हैं? वाटर सोल्यूबल बन गई सोडियम हाइड्रोसल्फाइड कास्टिक सोडा का यूज करके, लेकिन फिर इनको वाटर इनसॉल्युबल बनाने के लिए किससे रिएक्शन दी जाती है? तो वाटर इनसॉल्युबल बनाने के लिए हाइड्रोजन परऑक्साइड से और एसिडिक एसिड से। तो किससे रिएक्शन दी जाती है? हाइड्रोजन परऑक्साइड से और एसिडिक एसिड का यूज करके आप क्या करते हैं, किसी भी डाइज मतलब जो वेट डाइज है उसको क्या किया जाता है, फिर से वाटर इनसॉल्युबल बनाया जाता है। तो ये था वेट डाइज को यूज करने का। अब आप देखते होंगे कि आपकी जितने भी मतलब हॉस्पिटल्स में बेडशीट वगैरह हैं और होटल्स में बेड, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा जो अलग-अलग आते हैं पेशेंट्स होते हैं हॉस्पिटल्स में यूज़ करते हैं, तो इनको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर पे धोए जाते हैं, जिससे कि इनके अंदर बैक्टीरिया अलग-अलग डिजीज़ के लोग होते हैं, सभी यूज़ करते हैं, तो इनको बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे धुला जाता है। जब हाई टेम्परेचर पे धुला जाएगा और वाटर सोल्यूबल है तो ये तो ईजिली निकल जाएगी, तो इसलिए इसको वाटर इनसॉल्यूबल बनाया जाता है ताकि कपड़े से ये निकले ना। तो ये बहुत ज़्यादा महँगी होती है और ठीक है, इसके अंदर ल्यूकोबॉन्ड प्रेजेंट होता है और सेल्यूलोजिक फाइबर पर ये मोस्टली जो है यूज की जाती है। तो they are insoluble in water and an important dye for dyeing and printing on cotton and cellulosic fibre पे, और इनको वोल और कॉटन पे यूज नहीं किया जाता है। इसकी एक्सीलेंट फास्टनेस प्रॉपर्टी होती है वॉशिंग के प्रति, लाइट, परसेप्शन, क्लोरीन, रबिंग सभी के प्रति। वहीं अगर हम बात करें सल्फर डाइज की, सल्फर डाइज जो होती हैं कॉमनली यूज होती हैं कॉटन के लिए और ये चीप होती हैं, सस्ती होती हैं और उनके पास भी गुड फास्टनेस प्रॉपर्टी होती है। इसको भी मतलब अप्लाई करना आसान होता है। ये भी वेट डाइज की तरह होती हैं, ब्राइटली कलर्ड होती हैं, वाटर में इनसोल्युबल होती हैं, क्योंकि जो वाटर इनसोल्युबल डाई हमने वेट डाइज की बात करी थी, लेकिन सल्फर डाइज भी वाटर में कैसी होती हैं, इनसोल्युबल होती हैं और इनको भी वाटर सोल्युबल बनाने के लिए कन्वर्ट करना पड़ता है। ठीक है, जो सल्फर डाइज होती हैं तो सल्फर डाइज को भी वाटर में सोल्यूबल बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, इनको भी कन्वर्ट करना पड़ता है। सल्फर डाइज से जो कप, मतलब जो कलर मिलते हैं मेनली वो कौन-कौन से मिलते हैं, डार्क मिलता है, ब्राउन हो, डार्क ब्लू हो गया, ब्राउन हो गया। अब हम बात करते हैं एजोइक डाइज की। तो एजोइक डाइज कौन सी डाइज होती हैं, they are not readymade dyes. तो एजोइक डाइज जो होती हैं रेडीमेड डाइज नहीं होती हैं। These are supplied as naphthols and bases. Method of application is complex होता है, comes with limited color range. जो एजोइक डाइज होती हैं वो लिमिटेड कलर रेंज में आती हैं और जो इनसे कलर प्रोड्यूस होते हैं वो थोड़े चमकदार होते हैं, ब्रिलियंट होते हैं, जैसे कि डीप रेड हो गया, वायलेंट हो गया, येलो हो गया और orange. They have excellent colour fastness to washing and have to poor good to poor light and chlorine fastness suitable for cellulosic fibre. तो जो एजोइक डाइज होती हैं वो भी सेलुलोजिक फाइबर के लिए सुटेबल होती हैं। और अगर हम बात करें तो एजोइक डाइज को आप डायरेक्ट यूज़ नहीं करते, इनके लिए भी नेप्थोल के साथ इसको डायरेक्ट मतलब ट्रीट किया जाता है जब इसको क्या किया जाता है, यूज़ किया जाता है। और इसके अंदर अराइल एमाइड ग्रुप प्रेजेंट होता है। एजोडाइज के अंदर पूछा जाता है कि एजोडाइज के अंदर कौन सा ग्रुप प्रेजेंट होता है, तो इसके अंदर कौन सा ग्रुप प्रेजेंट होता है, अराइल अमाइड ग्रुप प्रेजेंट होता है। मैं लिख दे रही हूँ यहीं पे spelling, A R Y L, aryl amide group जो है इसके अंदर प्रेजेंट होता है।
और इसको ठंडी मतलब कह सकते हैं कि मैजिक डाई के नाम से भी जाना जाता है, आइस डाई के नाम से भी जाना जाता है और नेप्थोल डाई के नाम से भी इसको जाना जाता है। किसको? एजोइक डाई को। और ये सेलुलोजिक फाइबर के लिए सूटेबल होती है, इसको डायरेक्टली यूज़ नहीं किया जाता है, नेप्थोल के साथ इसको ट्रीट किया जाता है, फिर यूज़ किया जाता है। और इसमें टेम्परेचर जो है जीरो से फाइव डिग्री सेल्सियस पर रहता है, मतलब इसको ठंडे रंग भी बोल सकते हैं क्योंकि इसमें जो है टेम्परेचर ज़्यादा हाई नहीं रहता है, ठीक है। और इसमें टेम्परेचर कैसा होता है? लो रखा जाता है, ठीक है। फिर वहीं अगर हम बात करें रिएक्टिव डाइज की, तो रिएक्टिव डाइज कैसी होती हैं? सॉल्युबल होती हैं वाटर में। Two types of reactive dyes होती हैं, hot and cold method. Cold dyeing जो यूज़ की जाती है बाटिक प्रिंटिंग में और वो सिंथेटिक के लिए सुटेबल नहीं होती, और एक्सीलेंट फास्टनेस होती है लॉन्ड्रिंग के लिए, क्रॉकरी के लिए और ड्राई क्लीनिंग के लिए। किसकी? रिएक्टिव डाई की, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट है एसिड डाई। तो अगर हम बात करें एसिड डाइज की, तो ये silk, wool, nylon and modified acrylic पे कॉमनली यूज होती हैं और इनकी जो है कॉटन सेल्यूलोज के प्रति कोई भी एफिनिटी नहीं होती। एसिड डाइज जो है वाटर में सोल्यूबल होती हैं और बेटर लाइट फास्टनेस होती है बेसिक, मतलब जो बेसिक डाइज के मुकाबले अच्छी फास्टनेस प्रॉपर्टी रखती हैं। डिस्पर्स डाइज की अगर हम बात करें तो डिस्पर्स डाई जो होती हैं स्पेशली पॉलिस्टर नायलॉन के लिए यूज की जाती हैं और ये वाटर इंसोल्यूबल होती हैं। जब वाटर में इंसोल्यूबल होती हैं तो कैसी होती हैं? ये नॉन आयनिक डाइज होती हैं। जब आप फैब्रिक पर मतलब क्या होते हैं, इसमें टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई चाहिए होता है, मतलब 100 डिग्री सेल्सियस तो चाहिए होता है, इससे ऊपर भी चला जाता है। जैसे कि एजोइक डाई में आपको टेम्परेचर कम चाहिए था, वैसे ही अगर हम बात करें डिस्पर्स डाई की तो इसमें टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए होता है, अंदर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर पहुँच जाता है। जब आप क्या करते हैं फैब्रिक को, जिस पे भी फैब्रिक पे आपको ये डाई करनी है तो उसको जब डिप करते हैं तो गर्म पानी में होती है, तो डाई क्या होती है कि जो फैब्रिक के मॉलिक्यूल होते हैं वो खुल जाते हैं। जैसे कि ठंड में चीज़ सुकड़ जाती है और गर्मियों में वो थोड़ी वैसी रहती है, तो गर्म जब पानी में डालते हैं तो जो फैब्रिक के मॉलिक्यूल हैं वो बहुत ज़्यादा डिस्पर्स हो जाते हैं, खुल जाते हैं और वो क्या करते हैं, डाई जो है ईजिली एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। और वहीं अगर जैसे ही उसको पानी से बाहर निकाला जाता है तो क्या होता है कि वो फिर से क्या होते हैं, अपनी पोजीशन में आ जाते हैं, फैब्रिक के मॉलिक्यूल अपने साइज में जाते हैं और कलर को वहीं क्या कर लेते हैं, ट्रैप करते हैं। ये एब्जॉर्ब नहीं करते हैं, डिस्पर्स डाई कलर को एब्जॉर्ब नहीं करती हैं बल्कि डिस्पर्स करती हैं कलर को, यानी अपने अंदर ट्रैप करती हैं, ठीक है। तो डिस्पर्स डाई कैसी होती हैं, वाटर इंसोल्युबल होती हैं और ये नायलॉन पॉलिस्टर के लिए जो है मेनली यूज की जाती हैं और मैन मेड फाइबर के लिए नॉन आयोनिक डाई होती हैं, वाटर में इंसोल्युबल होती हैं। और there is a uniform dyeing but limited to pale shades, require skill, मतलब इसे भी यूज करने के लिए आपको स्किल चाहिए। अगर वही वहीं अगर हम बेसिक डाइज की बात करें तो बेसिक डाई की बात करें तो सिंथेटिक डाई में जो मोस्ट ब्रिलियंट डाई होती हैं वो बेसिक डाई होती हैं और ये बहुत जल्दी जो है सनलाइट में क्विकली क्या हो जाती हैं, फेड हो जाती हैं। और इन ये जो यूज़ की जाती हैं वूल और सिल्क पे यूज़ की जाती हैं। अगर आप कॉटन पे यूज़ करना चाहते हैं तो इन्हें मॉर्डेंट की आवश्यकता होती है, किसी बाइंडर की आवश्यकता होती है, विदाउट ये मॉर्डेंट के यूज़ नहीं की जा सकती है, ठीक है? और जैसे मॉर्डेंट किस किस की ज़रूरत पड़ेगी? टैनिक एसिड की ज़रूरत पड़ेगी या फिर कोई भी अदर सिंथेटिक ऑर्गेनिक सबस्टांसेस का यूज़ करके आप इनको कॉटन पे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट यूज़ ये नहीं होंगी। वहीं अगर हम बात करें मॉडर्न डाइज की तो before the development of synthetic dye की जब संश्लेषित रंगों के जो था you evolution नहीं हुआ था, ये खोजे नहीं गए थे, तब वूल को डाई करने के, वूल जो थी जब उसको डाई किया जाता था, वो जल्दी फास्ट मतलब वॉश जल्दी फास्ट हो जाती थी। और तो with the addition of some metallic salt some metallic salt के एडिशन की साथ। The salts were named as mordants तो उन सोल्ट्स को नेम्ड क्या दिया गया? मॉर्डेंट मॉर्डेंट जो वर्ड है वो फ्रेंच वर्ड से ड्राइव्ड हुआ है, जिसका नाम है मॉर्डर जिसका मतलब होता है bite a mordant is the acidic और basic salts of chromium iron aluminium और टिन जो कि हेल्प करता है फैब्रिक के अंदर कलर को पेनिट्रेट करने के लिए, यानी घुसने के लिए। ठीक है? वहीं अगर हम बात करें अदर इंपॉर्टेंट डाइज की तो लेदर डाइज होती हैं जो कि एज एजो एनाइल ग्रुप के साथ होती हैं, जो कि लेदर पर यूज़ की जाती हैं लेदर के ऊपर डाई को फिक्स करने के लिए। और ऑप्टिकल ब्राइटनर्स क्या होते हैं, ये भी टेक्सटाइल फाइबर पे, पेपर पे यूज़ किए जाते हैं। They are fluorescent whitening agent जो कि कलरलेस होते हैं और to weakly coloured organic compound it was discovered in 1929 by P Carrez. The whiteness of viscose rayon and semi-bleached flax yarn was increased by treatment with an aqueous solution of esculin and drying. और एस्कुलिन जो है वो आपको हॉर्स चेस्टनट बार्क से जो है ऑब्टेन की जाती है। वहीं अगर हम फ्लोरोसेंट डाइज की बात करें तो ये भी एक इनोवेटिव डाई है। फ्लोरोसेंट डाई के पास प्रॉपर्टी होती है यूवी रेंज को एब्जॉर्व करने की, यानी जो सन से किरणें आती है ना उनको एब्जॉर्व करने की इनके पास जो है प्रॉपर्टी होती है। और तो मेन यूज जो होता है फ्लोरोसेंट डाई का वो होता है सिंथेटिक फाइबर के कलरेशन में, जैसे पॉलिस्टर, पॉलीअमाइड और acrylic specially for sports wear. जो स्पोर्ट्स वियर होते हैं ना उनके लिए फ्लोरोसेंट डाइज का स्पेशली यूज किया जाता है। फिर अगर हम बात करें सब्लिमेशन डाई की, तो सब्लिमेशन डाई का डिजिटल प्रिंटिंग में यूज किया जाता है उसको स्ट्रॉन्ग लाइट फास्टनेस प्रॉपर्टी देने के लिए। और ये जो डाई है टेक्सटाइल को प्रिंट करने के लिए कमर्शियल लेवल पे, आर्किटेक्चर और आउटडोर एप्लीकेशन पे भी ये यूज तो ये आउटडोर एप्लीकेशन के लिए भी यूज़ की जाती है। तो आज हमने डाइज के बारे में कवर किया। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक और रह गया है, हमने बात की थी कि जो वेट डाइज हैं उस वो ल्यूको बॉन्ड बनाती हैं। वहीं अगर हम बात करें रिएक्टिव डाइज जो होती हैं वो कोवालेंट बॉन्ड बनाती हैं, और जो डायरेक्ट डाइज होती हैं वो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाती हैं, और हाइड्रोजन बॉन्ड जो है सबसे वीक बॉन्ड होता है। वहीं अगर हमने डिफरेंट टाइप्स ऑफ डाइज की बात की है, अगर हम डिस्पर्स डाई की बात करें तो जो डिस्पर्स डाई होती हैं वो फैलने वाले रंग होते हैं और वो एब्जॉर्ब नहीं होती, बल्कि कपड़ों में क्या होती हैं, डिस्पर्स हो जाती हैं, ये जो डिस्पर्स डाई होती हैं। और इसमें टेम्परेचर हाई की आवश्यकता होती है। वहीं एजोइक डाई की बात करें तो एजोइक डाई में जो है टेम्परेचर कम की आवश्यकता होती है। तो आज हमने ये टॉपिक कवर किया है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.